आपको बता दें कि पूरा मामला जनपद अमरोहा का है, जहां पर थाना अमरोहा देहात व एसओजी सर्विस लाइन टीम द्वारा ताबड़तोड़ कार्रवाई करते हुए Police अभिरक्षा से फरार शातिर History Sheeter अपराधी को मात्र 24 घंटे के भीतर Police मुठभेड़ के दौरान घायल अवस्था में Giraftar किया गया है, जिसके कब्जे से एक तमंचा, खोखा व जिंदा कारतूस बरामद हुए हैं। सोमवार को हसनपुर कोर्ट में पेशी के लिए आए अभियुक्त बाजिद पुत्र जरीफ निवासी ग्राम गंगवार थाना रहरा जनपद अमरोहा के फरार होने की घटना के संबंध में थाना अमरोहा देहात पर मुकदमा पंजीकृत किया गया था। घटना की गंभीरता को देखते हुए Police अधीक्षक अमरोहा द्वारा अभियुक्त की शीघ्र गिरफ्तारी को लेकर समक्ष क्षेत्र अधिकारी थाना चौकी प्रभारी व एसओजी सर्विस लाइन टीम को अपर Police अधीक्षक के निकट पर्यवेक्षण में लगाया गया। वह Police टीमें गठित व पर गठित कर आवश्यकता दिशा निर्देश दिए गए। वह ड्रोन टीम अमरोहा को संभावित क्षेत्रों में ड्रोन कैमरे से निगरानी करने हेतु निर्देश किया गया। अभियुक्त की गिरफ्तारी हेतु अमरोहा Police द्वारा सूचनाओं को विकसित करते हुए अपराधी का पीछा किया गया, जिसके बाद अभियुक्त बाजिद पुत्र जरीफ को मंगलवार को थाना अमरोहा देहात व एसओजी सर्विस लाइन टीम द्वारा मात्र 24 घंटे के भीतर Police मुठभेड़ के दौरान पैर में गोली लगने से घायल अवस्था में रायपुर चौराहे से कांट बाईपास पर सड़क किनारे खेतों से Giraftar किया गया। अभियुक्त को उपचार हेतु अस्पताल भर्ती कराया गया है, जिसके कब्जे से एक तमंचा, एक खोखा व एक जिंदा कारतूस बरामद हुए हैं। गिरफ्तारी व बरामदगी के संबंध में अभियुक्त के विरुद्ध थाना अमरोहा देहात पर सुसंगत धाराओं में मुकदमा पंजीकृत किया गया है। विधिवत कार्रवाई की जा रही है। आइए सुनवाते हैं क्या कहा एडिशनल एसपी अमरोहा ने।
बंदी के साथ जो मुठभेड़ हुई है, क्या मामला है सर?
ये आ, कल एक हमारा बंदी था जो कि रहरा डिडौली क्षेत्र में जिसमें मुकदमे पंजीकृत थे, पेशी पे आया था, उस दौरान वो भाग गया था। उसके बाद से हमारी पूरी जनपद की टीम लगातार अलर्ट पे थी और इसका फोटोग्राफ भी फ्लैश किया गया था संबंधित टीमों को, सभी थाना प्रभारियों को। और इस ये अपराध, ये जो बंदी था, इसकी कहते हैं ज़्यादातर मुकदमे इसी क्षेत्र के हैं, डिडौली और देहात और रहरा के। तो इस क्षेत्र से वाकिफ़ था, तो हमारा अटेंशन भी इसी एरिया में था, क्योंकि इसके भागने की संभावना मुरादाबाद, संभल और बिहार भागने की भी संभावना थी, क्योंकि ये परमानेंट वहाँ का रहने वाला था। तो इसी अलर्टनेस और चेकिंग के दौरान आज हमें एक संदिग्ध व्यक्ति कांठ रोड पे निकलता हुआ दिखाई दिया है हमारी कहते हैं देहात क्षेत्र की टीम को। तो इन्होंने इसको ललकारा है और ये प्राइमा फेसी फ़ोटो सबके पास थी, ये प्राइमा फेसी इसने कपड़े चेंज कर रखे थे, ललकारने पे ये भागा है Police को देख के। Police को देख के जैसे ही भागा है तो Police ने इसका पीछा किया है और इसने पलट के फायर भी किया है Police के ऊपर और रक्षात्मक फायर में इसको एक इंजरी आई है पैर में और इसको गिरफ्तार किया गया।
सर चौबीस घंटे से पहले Police ने Giraftar किया है क्या कोई इनाम दिया जाएगा और कितने राउंड यहाँ फायरिंग हुई?
ये तो अभी सिंगल राउंड फायरिंग हुई है और इसमें सारी Police अलर्ट थी और जो भी ये एक साहसिक कार्य है भी और इसकी परिशीलन कप्तान महोदय द्वारा करके इसमें समुचित प्रोत्साहन का इनाम जरूर घोषित किया जाएगा।